इस वीडियो में हम automatic water supply system setup करेंगे और वो भी आपके बजट में। सेटअप में छोटी छोटी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए प्लीज़ वीडियो बिना फॉरवर्ड करे एंड तक देखिए। ये हाफ़ इंचेस का पाइप है, जिसके एक एंड पे हम Water Pump का जो आउटलेट प्लग है वो लगाएँगे और जो दूसरा एंड है उसको गर्म करके क्लोज कर देंगे। ये 18 वैट का Water Pump है जो मैंने अमेज़न से ख़रीदा था। इसकी Product Links मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूँ। पंप के आउटलेट को ये पाइप जोड़ देंगे। ये बकेट या और भी कोई भी storage है उसके अंदर पानी लेके आपको पंप को अंदर सबमर्ज करना है। ये सबमर्ज करने के बाद आपकी जो भी पॉट्स है वो प्रॉपरली अरेंज कीजिए और पॉट्स के ऊपर से पाइप को घुमा दीजिए। अब हम पॉट्स के पोजीशन के हिसाब से पाइप पे मार्किंग करेंगे और वहाँ पे होल्स क्रिएट करेंगे। पाइप की लेंथ थोड़ी ज़्यादा लीजिए ताकि अगर बाद में कुछ प्लांट्स ऐड भी हो जाए तो आप एडिशनल होल्स करके सेटअप कंप्लीट कर सकते हैं। सुई या कील यूज़ करके आप पाइप में होल कीजिए। अगर होल को थोड़ा बड़ा करना है तो आप स्क्रू ड्राइवर भी यूज़ कर सकते हैं। पेन की एक एम्प्टी रिफिल लेंगे और उसे टू सेंटीमीटर सेक्शन में कट करेंगे। कट थोड़ा सा एंगल में कीजिए ताकि रिफिल पाइप के अंदर आसानी से फिट हो जाए। पहले जो हमने मार्किंग की थी वहाँ पे होल करके सभी मार्किंग में हम रिफिल फिट करेंगे तो आपका सेटअप ऐसा दिखेगा। ध्यान रखिए कि जो रिफिल का आउटलेट है वो नीचे की तरफ पॉइंट करना चाहिए, नहीं तो आपका जो वाटर फ्लो है वो पॉट से बाहर जाएगा।
देख सकते पानी आ रहा है।
ये हमारा नॉर्मल सेटअप हो गया है जिसमें मैन्युअली हम मोटर ऑन और ऑफ करेंगे, वैसे ही वाटर सप्लाई ऑन और ऑफ होगा। और यही प्रोसेस हमें ऑटोमेटिक करनी है और इसके लिए हम timer यूज़ करेंगे जो ऑटोमेटिकली आपकी मोटर आपके सेट किए हुए टाइम पे स्टार्ट होगी और सेट किए हुए टाइम पे ऑफ होगी। ये मैंने अमेज़न से परचेस किया है, link will be in the description. ये timer है, ये हम मेन प्लग में फिट करेंगे और जो पंप की पिन है वो हम timer के प्लग से कनेक्ट करेंगे। अब हम एक timer का डेमो देखेंगे।
आप देख सकते हैं हमने अठारह बज के पच्चीस मिनट का timer लगाया था, पचपन सेकंड हो गए हैं, आप देख सकते हैं सत्तावन। अब मोटर चालू होनी चाहिए और देखिए मोटर चालू हो गई।
और अठारह बज के छब्बीस मिनट में मोटर ऑफ हो जाएगी। हम थोड़ा वीडियो का स्पीड बढ़ाएंगे ताकि आपको जल्दी रिजल्ट मिल जाए।
देखो अब मोटर बंद हो गई।
एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Water Pump बंद होने के बाद भी वाटर का सप्लाई कंटिन्यू रह सकता है और इसकी वजह से आपका जो भी storage वाटर है वो ख़त्म हो सकता है। आपने साइंस में पढ़ा होगा, इसको साइफन इफेक्ट कहते हैं। ये अवॉइड करने के लिए आप पॉट्स एक सर्टन हाइट पे रख सकते हैं या फिर जो भी हाईएस्ट पॉइंट है पाइप का वहाँ पे होल कर सकते हैं। होल थोड़ा सा बकेट के अंदर के साइड पे करेंगे ताकि पंप चालू होने के बाद जो भी वाटर ओवरफ्लो होगा वो बकेट के अंदर ही कलेक्ट हो जाए। सेटअप कम्प्लीटली रेडी है। मैंने खुद ये सेटअप जब मैं आउट ऑफ टाउन गया था सात दिन के लिए तब यूज़ किया है और प्रॉपरली वर्क भी किया है। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट के बाद ये वीडियो मैंने बनाया है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपके कुछ भी डाउट्स है या फिर सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट भी कीजिए। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए subscribe to DIY Buddy. Thank you.